हेलो एएसएल फैमिली, मैं हूं आपका दोस्त और इस वीडियो में आपका होस्ट बिटू। अच्छा, अभी अभी न्यूज़ चैनल के द्वारा हमें ये पता चला है कि आज ज्ञान की वर्षा और मज़े की आंधी होने के भरपूर संभावना है। अच्छा चलो, इसी के साथ ही आज मैं आपको बताता हूँ आज हम क्या करने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं, देखने वाले हैं हमारी पहली poem my mother at 66। इसमें जो मदर हैं उनकी उम्र है 66 और इसमें जो कवित्री हैं वो एक बेटी के रूप में अपने जो भाव हैं वो झलकाती हैं कलम से इस कविता के रूप में। जब उन्हें बुरा लगता है अपनी माँ की बूढ़ी बुजुर्ग हैं वो बहुत ज़्यादा, उनकी दशा देख के जो उनकी भावनाएं होती हैं और ये चाहना कि मैं मेरी अम्मा जो उनको, उनको वो अम्मा बोलती हैं कि मैं उनसे बार-बार मिलते रहूं, हम मेरी अम्मा हमेशा मेरे साथ रहें, परंतु उनको पता है ऐसा ऐसा होना ऑफ कोर्स बहुत मुश्किल है क्योंकि हर किसी को कभी ना कभी जाना ही पड़ता है। यही बात है कि उनको पता है कि मेरी अम्मा अब बुज़ुर्ग हो चुकी हैं, उनकी उम्र बहुत ज़्यादा हो चुकी है, जो कि इस पार्ट में छियासठ है, 66 है। सो वे अपने आप को, अपने आप को आश्वासन देने के लिए ये जो कलम से उन्होंने लिखा है, यही हम आज पढ़ने वाले हैं, जो कि हमारी पहली पोएम है। चलो शुरू करते हैं। अच्छा, उससे पहले मैं आपको बता दूं, हमारा जो आज का सेशन होगा वो हमेशा की तरह बाइलिंगुअल होगा, यानी कि इंग्लिश हिंदी हम दोनों में हमारी जो वार्तालाप होगी वो दोनों में होगी, ताकि आपको समझ में आ जाए कब कैसे यूज़ करते हैं, किस वर्ड को किस सेंटेंस को कैसे फ्रेम करते हैं, कहाँ पे इंग्लिश का यूज़ करते हैं। अच्छा, इस कन्वर्जन में पता है क्या होता है, कई बार बहुत चीज़ें ऐसी होती हैं जो दिमाग का हलवा बना देती हैं। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। एक सेंटेंस है, यहाँ पे लिख देता हूं मैं। ये आपके सामने सेंटेंस है, राम आम खाती है। इसका इंग्लिश कन्वर्जन करो जरा। नहीं, सेंटेंस बिल्कुल सही है, सेंटेंस बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप इसका इंग्लिश कन्वर्जन करो। चलो अब मैं बताता हूँ कंफ्यूजन कैसे होती है। अब जब मैं इसका इंग्लिश सेंटेंस लिखूंगा ना, आपको सब समझ में आ जाएगा ये कहना क्या चाहता है।
Ram is the normal carpenter. अब तुम्हें समझ में आ रहा है यहाँ पे क्या सोचना था, कैसे कन्वर्ट करना था, समझ में आया तुम्हें? पूरा समझ में आ गया होगा, है ना? इसी के साथ ही अपन अपनी पोएम की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले अपन देखेंगे चैप्टर की समरी, पूरी चैप्टर की समरी पढ़ लेते हैं जो कि हमारी कविता है। कविता की पूरी समरी पढ़ लेते हैं ताकि हमें कोई ये ना रहे कि यार ये कब हुआ था, ये कब हुआ था, कैसे क्या कहना चाहती है। उसके बाद हम पूरी कविता का अनुवाद करके देखेंगे कि वो कविता कहना क्या चाहती है। ठीक है, चलो आओ। एक बार कवि अपनी माँ से मिलने गई। वह कोचिन वापस जाने के लिए हवाई अड्डे पर वापस आ रही थी। उसने अपनी माँ को देखा जो कार में उसके पास बैठी थी। उसकी माँ सोने के लिए उतावली थी और उसका बूढ़ा चेहरा राख की तरह रंग में धुआँ था। उसका मुंह खुला था और वह एक मृत शरीर जैसा था। कवि को एहसास हुआ कि उसकी माँ बूढ़ी थी। उसने उसके लिए दर्द और सहानुभूति महसूस की। उसकी माँ को प्यार, स्नेह और देखभाल की जरूरत थी। जैसा कि हमने पहले बताया था, वह जब एयरपोर्ट की तरफ, हवाई अड्डे की तरफ जा रहे थे, तो जो कवित्री हैं, कवि हैं, उनको यहाँ पे कवि से नाम से अनुवाद किया गया है, तो अपनी माँ की तरफ देखती हैं तो वो होने को तावी होती है, झपकी ले रही होती है, मुंह खुला होता है, उम्र दराज हैं, छियासठ की उम्र है। तो वह देखती हैं तो उनके चेहरे की रंगत उड़ी होती है उम्र की वजह से, मुंह खुला हुआ होता है और जो चेहरे होता है ना वो कवित्री ने दिखाया है कि वह एक लाश की तरह लगता है। उनको समझ में आता है कि, कि मेरी माँ जो है वो बहुत ज़्यादा सालों तक अब मेरे साथ नहीं रहने वाली। इसी के साथ उन्हें अपने बचपन की जो हमेशा से डर था कि मैं मेरी माँ से बिछड़ ना जाऊँ, मेरी अम्मा से बिछड़ ना जाऊँ, उसकी याद आती है वापस। तो पहले यही होता है जब वह कार में जा रहे होते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, इन सबसे ध्यान भटकाने के लिए, उदासी से बाहर आने के लिए कवि ने अपनी नज़र हटाई और कार की खिड़की से बाहर देखा। वहां उसने युवा पेड़ों को देखा। छोटे बच्चे अपने घरों से बाहर खेल के मैदानों में भाग रहे थे। यह बातें उसकी मां के बुढ़ापे के विपरीत थीं। वह सब ऊर्जा, जीवन और खुशी का प्रतीक लग रहे थे। यानी कि जब उन्होंने अपना ध्यान भटकाने के लिए, इन बुरे ख्यालों से ध्यान भटकाने के लिए, ऑफ कोर्स देखो नॉर्मल सी बात है, अपने माँ बाप को दुख में, पीड़ा में, दर्द में कोई देखना नहीं चाहता, सबके लिए बहुत बुरी बात है। इसीलिए वह ध्यान भटकाने के लिए, अपने मन को शांत करने के लिए खिड़की से बाहर देखती हैं। और खिड़की से बाहर देखती हैं तो जैसे हम कार चला रहे होते हैं तो अगल-बगल से पेड़ जा रहे होते हैं, तो जो छोटे-मोटे पेड़ थे उनको देखकर तो ऐसा लगता है वो दौड़ रहे हैं, विपरीत दिशा में दौड़ रहे हैं कार के, उनको देखकर उन्होंने बाहर देखा तो बच्चे अपने घर से बाहर आ रहे थे खेलने के लिए, उनको देखकर, इन सबको देखकर उन्हें लगा कि यार ये जो है, ये जो नज़ारे हैं, ये जो चीज़ें हैं, ये मेरी माँ से बिल्कुल विपरीत हैं। मेरी माँ दिखाती, मेरी माँ दर्शा रही हैं, वो दर्शाना नहीं चाहती, परंतु उनका चेहरा उनकी उम्र की वजह से जो हो गया है, जैसा अब है, झुर्रियाँ हैं।
फीका पड़ चुका है, यानी कि इंग्लिश में कहें तो पेल पड़ चुका है। वह सब ये दर्शाता है कि चीज़ जब खत्म होने वाली होती है, जब उसका अंत होता है, तब वह किस तरह से अपनी सुंदरता खो देती है। परंतु जो दूसरी चीज़ें हैं, जो याद रखना यहाँ पे जो पेड़ है वो नए नवेले यंग, जिनको स्प्राउट्स कहते हैं ना, वो यंग पेड़ हैं, उनको देखना, बच्चों को देखना, तो ये सब तो उनके तो जीवन की शुरुआत है। वो पेड़ को बड़े होकर बहुत बड़ा बनना है, इन बच्चों को पूरी ज़िंदगी बची है। तो ये सब उसकी, उनकी माँ के चेहरे के बिल्कुल विपरीत हैं। ये हमारी कवित्री बताना चाहती हैं। आगे बढ़ते हैं। जब वह हवाई अड्डे पर पहुँची, वह पहुँचे और कवि हवाई जहाज़ से रवाना होने वाली थी, उसने एक बार अपनी माँ की ओर देखा। उसकी माँ सर्दियों के मौसम में चाँद की तरह कमज़ोर और पीली दिखाई देती थी, जो लगता है कि अपनी सारी ताकत खो चुकी है। कवि ने अपनी माँ को खोने के दर्द और डर को महसूस किया। उसे अपने बचपन की याद आ गई जब वह अपनी माँ को खोने के डर से डरती थी। एक बच्चे के रूप में वह कुछ क्षणों के लिए भी अपनी माँ से अलग नहीं हो सकती थी। अब नुकसान स्थायी होगा क्योंकि उसकी माँ मरने वाली थी और वह उसे हमेशा के लिए खो देगी। समझ में आया? क्योंकि वह अपनी माँ से बिछड़ने का, उनको खोने का जो दर्द था, उसे महसूस करने लगी थी। इसीलिए उन्होंने अपना ध्यान भटकाने के लिए बाहर देखा था। परंतु जब वह हवाई अड्डे पहुँचे और जब उनके जाने का वक्त हो गया कवि के, तो ये तो सीधी सी बात है, बिना आखिरी बार देखे, आखिरी बार उनको बताए कि मैं जा रही हूँ, ये ये तो वह कर नहीं सकती थी कि सीधे चले जाएँ। तो इसलिए उनको अपनी माँ की तरफ़ देखना पड़ा, भले ही दर्द दर्द महसूस किया हो, पीड़ा महसूस की, उन्होंने देखा और वह कहना तो बहुत कुछ चाहती थी, परंतु वह कुछ नहीं कह पाई और उन्होंने सिर्फ़ इतना बोला, सी you soon अम्मा, यानी अम्मा हम जल्द मिलेंगे। अच्छा, ये जो शब्द है ना, ये असल में उनकी खुद की सहानुभूति थी। वह खुद की आत्मा को बताना चाहती थी कि नहीं, मैं मेरी अम्मा को वापस देखूँगी, मेरी अम्मा अभी तो कहीं नहीं जा रही। ये सहानुभूति के शब्द थे। कवि ने अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं किया, उसने मुस्कुराते हुए कहा, जल्द ही मिलते हैं अम्मा, क्योंकि वह चाहती थी कि उसकी माँ जीवित रहे और वह फिर से मिल सके। यही जो हमने पढ़ा, ये जो शब्द थे ना, जल्दी मिलते हैं अम्मा, सी you soon अम्मा, ये असल में खुद की आत्मा के लिए आश्वासन थे कि नहीं, जो मन कह रहा है, जो मन दौड़ रहा है, उसको चुप कराने के लिए नहीं, हम अम्मा से वापस मिलेंगे। अब अपन शुरू करते हैं अपनी पोएम। चलो पढ़ना शुरू करें, रीडिंग शुरू करें। Okay, ready, let's go. Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me. का अनुवाद करते हैं, इन मतलब इसका देखते हैं, इसकी संवाद देखते हैं कि इसमें लिखा क्या गया है। इन पंक्तियों में कवित्री पिछले हफ़्ते अपनी माता पिता के घर से कोचिन के लिए वापस यात्रा को याद करती हैं। उस दिन शुक्रवार था और उस सुबह वह अपनी माँ के साथ आगे की सीट पर बैठी गाड़ी चला रही थी।
वो कोचिन वापस जाने के लिए अपने घर से हवाई अड्डे तक कार में जा रही थी। उसी बीच वह आगे ड्राइव कर रही थी और उनकी माँ उनके साथ बैठी थी। और फिर जितनी भी बातें जो उन्होंने कलम से कागज़ पर उतारी हैं, वह सब उन भावनाओं का प्रतिरूप हैं जो वे अपनी माँ के चेहरे को देखकर महसूस करती हैं। ठीक है, चलो ये अपनी पोएम की पहली, पहली चार लाइन हमारे पोएम की हैं। Driving from my parents home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me. Next पे चलते हैं। बहुत छोटी पोएम है, चार सेंटेंस, चार पैराज में खत्म है ये। Doze, open mouth, her face ashen like that of a corpse, and realized with pain that she was as old she looked, but soon put that thought away. And वो नेक्स्ट सेंटेंस के ब्रेकिंग के लिए लगाया गया है। ये देखो यहाँ पे डोज का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। डोज का मतलब होता है झपकी लेना। डोज का मतलब होता है झपकी लेना। ओपन माउथ क्योंकि वह थक चुकी हैं, उनके शरीर में इतनी जान नहीं है, इसलिए वह झपकी ले चुकी हैं कार के अंदर ही, उनका मुंह खुला हुआ है। हर फेस एशन, ऐश का क्या मतलब होता है? ऐश का मतलब होता है राख। Ashen like that of a corpse, और इसका मतलब होता है कॉर्प्स का मतलब होता है लाश। अच्छा, अब आपको सुनने में ये सारे शब्द बहुत भारी लग रहे होंगे, परंतु ये उनकी भावनाएं हैं और भावनाएं भारी ही होती हैं। और वह बताना चाहती हैं, कलम से कागज पर उतारना चाहती हैं कि उनकी क्या भावनाएं हैं, कितनी स्ट्रांग भावनाएं हैं, इन भावनाओं में कितना जोर है, उन्हें दिमाग से लड़ना पड़ रहा है, मन को हराना पड़ रहा है कि नहीं ये सब नहीं होगा, मैं मेरी माँ से मिलूंगी। इसलिए उन्होंने इतने स्ट्रांग शब्द का उपयोग किया है। फिर से पढ़ते हैं अपन, इस बार आपके पास मीनिंग भी है, ठीक है। Doze open mouth, her face ashen like that of a corpse, and realized with pain that she was as old as she looked, but soon put that thought away. Thought का मतलब विचार। इस विचार को हटा दिया उन्होंने और इसीलिए अब वह कार से बाहर देखेंगे। चलो इसका अपन संवाद देख लेते हैं। इन पंक्तियों में कमला दास जी कहती हैं कि वह अपनी मां को आगे की सीट पर सोए हुए अवस्था में देख रही थीं। उनका मुंह थोड़ा सा खुला हुआ था। उनकी मां का चेहरा पीला दिख रहा था। यह दृश्य कवित्री को मृत शरीर के समान सफेद चेहरे की याद दिला रहा था। इसी वजह से उन्हें यह महसूस होता है कि उनकी मां अब युवा नहीं रही, वह समय के साथ बूढ़ी हो चुकी थी। यह उनके चेहरे से साफ झलक रहा था, परंतु फिर भी कवित्री को यह स्वीकार करने में बहुत मुश्किल हो रही थी, इसलिए वे अपना ध्यान कहीं और केंद्रित करना चाह रही थी। अपनी मां के चेहरे को देखकर सच्चाई से लड़ते हुए उन्होंने ये स्वीकार कर रही थी कि मेरी माँ अब जवान नहीं है, मेरी माँ के पास अब उम्र घटती जा रही है, मेरी माँ की उम्र घटती जा रही है, उनके पास ज़्यादा साल नहीं बचे हैं और उनकी दुर्दशा जो है वह और समय के साथ सही से बिगड़ रही है। उनके चेहरे पे झुर्रियाँ आ चुकी हैं, उनके चेहरे की रंगत जा चुकी है उम्र की वजह से, और उनका चेहरा जो है वो कैसा हो चुका है, फीका हो चुका है, पेल हो चुका है। सर्दियों का चाँद होता है ना, हल्का हल्का पीला होता है, सफ़ेद नहीं होता, कभी देखना, हल्का हल्का पीला होता है, उसको पेल कलर कहते हैं। पेल का मतलब होता है फीका, ठीक है। आगे चलते हैं तीसरे पैरा की तरफ। Looked out at young trees sprinting, the mercy children spilling out of their merry children, sorry, the merry children spilling out of their homes. But after the airport security check, standing a few yards away, I looked again at her, wan pale. अच्छा, यहाँ पे वैन का मतलब मैं बता देता हूँ। वैन का मतलब क्या होता है? डब्ल्यू ए एन, वो बी ए एन नहीं, ओमिनी नहीं जिसमें किडनैप करते हैं फिल्मों में, वो नहीं। वैन, डब्ल्यू ए एन का मतलब क्या होता है? बीमारी को दर्शाता हुआ, जो कि बीमारी का एक इंडिकेटर होता है। मतलब आपको वैन, जैसे कोई बीमार इंसान को आप देखते हैं ना, तो उसके चेहरे पे हल्का पीलापन होता है, उसका आँखें बंद होती हैं, ये सब वैन कहते हैं। मतलब वो चेहरा, वो हरकत जो बीमारी को दर्शाती हो। और पेल का मतलब मैंने बताया था फीका होता है। इस बार वापस पढ़ते हैं, आपके पास मतलब इन सब का मीनिंग भी है। Looked out at young trees sprinting, the merry children spilling out of their homes. But after the airport security check, standing a few yards away, I looked again at her, then pale. यहाँ पे मैरी का मतलब होता है खुश, खुशी, एक मिनट, से भरपूर। मैरी का मतलब खुशी से भरपूर। तो वह देखती हैं, बाहर देखती हैं तो जो छोटे-मोटे पौधे हैं वो कार के अगल-बगल से जा रहे होते हैं क्योंकि दोनों विपरीत दिशा में हैं, उनको देखती हैं। बच्चे, स्पिलिंग का मतलब फैलना होता है, परंतु यहाँ पे वो दर्शाते हैं बच्चे जब घर से निकलते हैं ना खेलने के लिए, तो जिस खुशी के साथ, जिस एक्साइटमेंट के साथ, ऊर्जा के साथ निकलते हैं, तो उन्होंने उसे फैलने वर्ड से दर्शाया है। Spilling out of their homes, but after the airport security check, standing a few yards away, I looked again at her fine pale. फिर जब वे हवाई अड्डे पे पहुँचती हैं तो सिक्योरिटी चेक होता है हवाई अड्डे से घुसने से पहले। उसके बाद वे अपनी माँ की तरफ देखती हैं और उनका चेहरा वैन यानी कि बीमारी को दर्शाता हुआ, पेल यानी कि फीका नजर आता है। चलिए।
इन पंक्तियों में कवित्री कहती हैं कि उन्होंने अपनी बूढ़ी हो चुकी माँ से अपना ध्यान हटाया और गाड़ी की खिड़की से बाहर देखने लगी। उनकी आँखें उन वृक्षों पर पड़ रही थीं जिन्हें उनकी गाड़ी पीछे छोड़ती हुई चली जा रही थी। कार इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रही थी कि रिलेटिव मोशन के कारण ऐसा प्रतीत हो रहा था कि पेड़ पौधे पूरी गति से पीछे चले जा रहे हैं। रिलेटिव मोशन आशीष सर की क्लास में आपने पढ़ा होगा। एक चीज़ इधर को जा रही है तो दूसरी चीज़ ऑफकोर्स पीछे की तरफ़ जाएगी। इसी के कारण उन्हें लग रहा था ये जो पेड़ है ये हमसे दूर भाग रहे हैं, हमारी विपरीत दिशा में भाग रहे हैं। कमला दास जी को ऐसा लग रहा था कि अगर पेड़ों के पास इतनी तीव्र गति से चलने की शक्ति है तो उनकी उम्र काफ़ी कम होनी चाहिए। कवित्री की आँखें उन बच्चों पर भी पड़ती हैं जो अपने घरों से बड़े उत्साह से खेलने के लिए बाहर निकल रहे थे। कवित्री इन सभी जगहों को पार करते हुए हवाई अड्डे तक पहुँच जाती हैं। इस तरह वे अपना ध्यान भटकाने में सफल हो जाती हैं। परंतु एयरपोर्ट में सुरक्षा जाँच के बाद जब वे अपनी माँ को बिल्कुल सामने खड़ी होकर देखती हैं तो उन्हें फिर से अपनी माँ बहुत ही बूढ़ी और कमज़ोर नज़र आती हैं। अब उनके पास कोई चारा नहीं था, अब वह कहीं ध्यान नहीं भटका सकता थी, तो उनकी पूरी नज़र अपनी माँ के ऊपर थी, जो कि फिर से उन्हें महसूस हुआ कि मेरी माँ बूढ़ी हो चुकी हैं, उनके शरीर में दम नहीं है, उनके चेहरे पे वो रंगत नहीं है और इनके शरीर में बीमारी है उम्र के कारण। ये सब भावनाएँ हमारे कवित्री के मन में उठती हैं, जो कि उन्होंने कलम के द्वारा कागज़ पे लिखा है। चलो अपन चलते हैं आगे। अब हम पहुँच चुके हैं हमारे पोएम के अंतिम पैरा पे, है ना। चलो। As a late winter's moon and felt that old familiar ache, my childhood's fear, but all said was, see you soon, Amma. All I did was smile and smile and smile. चलो, winter's moon felt the familiar ache का मतलब होता है दर्द। अपन बोलते हैं ना स्टमक एक हो रहा है, हेड एक हो रहा है, सर दर्द हो रहा है, पेट दर्द हो रहा है, एक का मतलब होता है दर्द। फियर का मतलब आपको पता है डर। तो इस पैरा में कवित्री ने यह दर्शाया है पोएम के ज़रिए, वर्ड्स के ज़रिए, कि वह बोलना तो बहुत कुछ चाहती थी, परंतु उनके मन से जो ज़ुबान पे शब्द है, जो ज़ुबान से बाहर निकले वो क्या थे? सी you soon अम्मा, स्माइल स्माइल, और वह सिर्फ हंसती रही। ये जो शब्द हैं ये सिर्फ बोलने में तो तीन शब्द, चार शब्द हैं, सी you soon अम्मा, परंतु ये शब्द उन सारे इमोशंस को, उन सारी भावनाओं को रोके हुए थे। ये एक तरह से वो दरवाजे थे जिसके पीछे भावनाएँ भरी हुई थी, जो वह बाहर नहीं लाना चाहती थी। भावनाएँ क्या थी? जो उनके बचपन का डर था कि मैं मेरी माँ को खो दूँगी और कभी नहीं देख पाऊँगी, वैसा भावनाएँ इन चार शब्दों ने रोक रखी थी। इन पंक्तियों में कवित्री अपनी माँ की तुलना उस चाँद से करती हैं जो सर्दियों की अंतिम रातों में दिखाई पड़ता है। इससे उन्हें बचपन के दौरान सबसे ज्यादा डर लगने वाली बात याद आ जाती है। उनका डर है कि उनकी माँ एक दिन मर जाएँगी। यह भय उन्हें पहले भी कई बार परेशान कर चुका था और अभी भी तकलीफ दे रहा था, लेकिन वह अपने भय को दिखाना नहीं चाह रही थी।
कवित्री बहुत ही साहस के साथ अपनी माँ को अलविदा कहती हैं। वे अपनी माँ को यह आश्वासन देती हैं कि वह फिर उनसे जल्द ही मिलने आएंगी। इस पूरे वार्तालाप के दौरान अंदर ही अंदर बहुत ही तकलीफ में होने के बावजूद भी कवित्री के चेहरे में खुशी झलक रही थी। हमारा पैरा, हमारी पोएम यहाँ पे ख़त्म होती है। इसका अंतिम जो मीनिंग निकलता है वो यही निकलता है कि वह बोलना तो बहुत कुछ चाहती थी, क्योंकि जब कार से वह आ रही थी तब उन्होंने पहले ही फील कर चुका था कि मेरी माँ की उम्र के कारण वह उनके शरीर में बीमारी है, उनके चेहरे पे एक उदासी आ चुकी है, परंतु उस समय उन्होंने ध्यान भटकाने के लिए बाहर देख लिया। जब उन्होंने बाहर देखा, अच्छा उनको उनका माँ का चेहरा कैसे दिख रहा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट, यही इंपॉर्टेंट है। माँ का चेहरा कैसा? सर्दियों के चांद जैसा, यानी लाइक अ विंटर्स मून। कैसा? पीला, फीका, पेलिश, पेल कलर का नजर आ रहा था। समझ में आया? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने किससे तुलना करी थी? Like a winter's moon, of a winter's moon, याद रखना, जिसका कलर पेल था। सर्दियों के चांद से तुलना करी थी पेल कलर के कारण, क्योंकि चेहरे पे बीमारी होती है तो एक वो पीला, हल्का पीला सा चेहरा नजर आता है ना, वह दर्शाना चाहती थी ये। जल्दी मिलने इस पूरे वार्तालाप के दौरान अंदर ही अंदर मैंने बताया ना बहुत पीड़ा हो रही थी, परंतु सिर्फ चार शब्दों में उन्होंने अपनी पीड़ा को रोका, भावनाओं को रोका और सिर्फ चार शब्द कहे, सी you soon अम्मा, जल्दी मुलाकात होगी अम्मा, और सिर्फ हंसती रहीं। तो दोस्तों इसी के साथ ही अपनी कविता, पहली कविता यहाँ पे ख़त्म होती है। ये थी पहली कविता, सिर्फ चार पैराग्राफ थे इसमें। हमने पूरी पैरा, हर एक पैरा पढ़ा, उसका अनुवाद देखा, हमने समझा। अब जल्दी से हम इसके क्वेश्चन आंसर्स भी लेके आएंगे और उनको समझेंगे, उनको करेंगे। जाने से पहले मैं आपको एक काम देके जाता हूँ, आप कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर कीजिएगा। आप मेरे को एक बात बताइए, ठीक है? चार वर्ड दे रहा हूँ, उनके ऐसे पर्यायवाची लिख लिए जो आपको लगता है कि दूसरे नहीं जानते। फिर से सुनिए, मैं आपको इंग्लिश के कुछ शब्द दे के जा रहा हूँ, उनका आपको पर्यायवाची सिनोनिम लिखना है, परंतु नॉर्मल लिखना है, ऐसे वर्ड्स लिखने हैं जो आपके अनुसार दूसरों को नहीं आते होंगे। आप ढूंढ सकते हैं कहीं से भी। चलो मैं आपके लिखता हूँ। पहला शब्द मैरी, मैरी, मैरी शब्द का पर्यायवाची सिनोनिम। दूसरा शब्द स्प्रिंटिंग, एक एक पर्यायवाची, एक एक सिनोनिम। ये दो शब्द हो गए। पहला शब्द मैरी, खुशहाली, प्रिंटिंग, दौड़ना। तीसरा शब्द भी यहीं से ले लेते हैं, कहाँ दूर जाएंगे अपन, यंग। तीन शब्द हो गए, मैरी, प्रिंटिंग, यंग। एंड मैं बता रहा हूं इनके बहुत सारे सिनोनिम मिलेंगे, पर्यायवाची मिलेंगे। अच्छा, ये इसलिए है क्योंकि ये कॉमन वर्ड्स हैं, इनका होना जानना जरूरी है। और आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, अब क्या होगा, एक ही शब्द के हमें इतने सारे मतलब पता चलेंगे, इतने सारे पर्यायवाची सिनोनिम पता चलेंगे। आपकी जो वोकैबुलरी है, जो आपकी वोकैबुलरी है, यानी कि जो आपकी शब्दों की यूज करने, करने की कि यार इस, इस वर्ड के अकॉर्डिंग मैं ये बोल सकता हूँ, ये वर्ड ज़्यादा बेहतर होगा, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग साउंड करेगा, वो आपकी इंप्रूव होगी। चौथा वर्ड ले लेते हैं। हम्म, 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 हम्म। चलिए चौथा वर्ड अपन ले लेते हैं, क्या बताइए मुझे, क्या लें, क्या लें, डोज ले लेते हैं। ये चारे अच्छे वर्ड हो गए। चलो ये हो गया डोज, ये आपके चार शब्द हो गए। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। पहला शब्द, पहला शब्द मैरी, दूसरा यंग, तीसरा प्रिंटिंग, चौथा दोस्त। इन सबको क्या चाहिए, सिनोनिम, पर्यायवाची। ये आपके चार शब्द हैं, इन चारों का एक एक पर्यायवाची, एक एक सिनोनिम कमेंट सेक्शन में लिखिए और मेरी बात मानिए, देखते हैं कितने लोगों के सही निकलते हैं। और कोशिश करिए आप कुछ ऐसा लें जो दूसरों के पास ना हो, जो दूसरों ने ना लिखा हो आपके अनुसार। और हाँ, एक टाइम पे खत्म ही हो जाएगा तो उसकी टेंशन ना लें। फिर भी आपको लगता है यूनिक है कि ज़्यादा नहीं लिख पाएंगे तो आप लिखें उसका, ठीक है। इसी के साथ ही this was me Bittu, this is the end of a poem. See you soon, love you all, this is me Bittu signing out, bye bye.